ओम सिरी गनेशा नमदोस्तो एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज कीस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 19 मार्च मंगलवार के रासी फल के बारे में कीह दिन मकर रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आ आप अपने आज के दिन को रिवी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सस्क्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिस से समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने वीडियो पहुंच सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज विध्यारतियों को इंटर रचित रहें आपकी संतुलित दिन्चरिया की वज़े से अधिकतर काम आज समय पर पूरे होते जाएंगे साथी साथ दोस्तों किसी धार्मिक प्रवर्ती के विक्ति से आज आपकी मुलाकात आपकी विचार धारा में शकार अत्मक परिवर्तन लाएगी तथा जीवन से मनोरंजन संबंदित प्रोग्राम बनेंगे और संबंदों में नजदी की आएंगी पिछले कुछ समय से जिन कारू के परती आप मेहनत कर रहे थे आज उसके सुब परिणाम उमीद से जादा आपको प्राप्त होंगे धार में कारू के परती आज आपका रुजहान बढ़े पिछले कुछ समय से जिन कामों में रुकावट आ रही थी वे आज बहुती सहज और आसान तरीके से हल हो जाएंगे वस्त्र आबूशन जैसी खरीदारी में भी आज समय व्यतित होगा समय आपके पक्ष में हैं इसका सम्मान करें किसी सुब समाचार के मिलने से घर परिवा और छमता पर परिवार के सदस से गर्व महसूस करेंगे किसी विश्वेशनिये व्यक्ति की शलाम और शयोग आपकी खोई हुई प्रतिश्ठा को दुबारा हासिल करवाएगा जिससे आपके आत्म विश्वास में वरद्दी होगी घर में कोई धर्मिक आयोजन भी आज पन होगा दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा दिन सिद्ध होगा दोस्तो आज आपको नहीं नहीं सफलता हैं मिलने के अनेको योग हैं दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता हैं दोस्तों के साथ आज फिजूल घूमने फिरन आ सकती है अपने महत्वपूर्ण दस्तावेज समाल कर रखें कोई इनका गलत इस्तमाल भी कर सकता है और इसकी वज़े से आपके स्वाबिमान को भी ठेस पहुँच सकती है संतान की गत्य विदियों पर पैनी नजर रखें बच्चों की समस्याओं को सांती पूरवक सुल्ज उन्हें डाटने वे गुस्सा करने से उनके अंदर हिंता की भावना उपज सकती है कालपनिक बातों पर अधिक ध्यान ना देकर यथार्थ पर विश्वास करें परन्तु ध्यान रहे कि किसी भी कार्रे को करने से पहले उसके अच्छे बुरे पहलूँ पर आप विचार अत परन्तु सफलता प्राप्त करने के लिए मर्यादाओं का ध्यान रखना आपके लिए आवशक हैं कोई भी अनुचित कार रहें और आपका क्रोध पूर्ण वहवार आपकी योजनाओं को डगमगा सकता हैं शाफदान रहें दोस्तों दूसरों के सुजावों पर गंभीरता से विचार करें तता फिजूर खर्ची से बचें अचानक ही किसी प्रकार के महत्वपूर्ण खर्चे सामने आ सकते हैं साथी साथ किसी निकट संबंदी से भी मतवेद होने की आज पूरी संभवना हैं साफधान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं जबकि लवलाइफ के शिरेने परिवारिक गति विदियो में आपका शयोग और समर्पन वातावरण को और भी अधिक खुस नुमा बनाएगा तथा आपसे संबंदों में और अधिक नजदी कियाएंगी पति-पतिनी के संबंदों में मधूरता रहेगी किसी भी महत्वपूर्ण कारे में अपने जीवन स पति की आपसला हवश चलें आज का दिन आपके प्रेम संबंदों को मजबूत बनाने के लिए एक बहुती अच्छ दिन शाबित होने वाला है दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वैवशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों आज ग्रह इस्तितियां आपके पक्ष मे करें कोई गलती होने की भी आज संभाव ना है दोस्तों देनिक आए में वरती होगी आयात नियात संबंदित कारों में अधिक ध्यान केंदरित करें कोई बड़ा अनुबंद मिलने की आज संभाव ना है नोकरी पेशा व्यक्तियों को अपना टार्गेट पूरा करने से तर बस्तत होने के आज योग बन रहे हैं अथे समय का आप भरपूर सद्यूपयोग करें दोस्तों वैवसाई गतिविदियां आज सुचारू रूप से चलती रहेंगी परंतु नोकरी पेशा वाले व्यक्तियों को अपने कारों के पिर्ती थोड़ा साफधान रहने की वियाव सक अन्यता अधिकारी वर्ग की नाराजगी का भी आपको शिकार होना पड़ सकता है वैवसाई के विचार संबंदित रूप रेखा पर किसी भी कारे को आज इस्थगित करें आर्थिक सादनों में आज व्रद्धी होगी परंतु किसी भी प्रकार के अनुचित कारे को करने से आपको बचना होगा दोस्तो प्रॉपर्टी से संबंदित कारों में पेपर वर्ग पर आप अधिक ध्यान दें जरासी साबधानी आपको किसी बहुत बड़ी मुसीबत से बचा सकती है नोकरी पेसा व्यक्तियों से बौस्वे अधिकारी वर्ग आज प्रसन रहेंगे प्रम भवना बन सकती है इसलिए आज आप अत्यादिक साफधानी बरते हैं वैसे आज आपका स्वास्त बहुत यच्छा रहेगा साथ शाथ अपने स्वास्त का और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज के लिए विशे सोपाई क्या है दोस्तों आज आप इश्रान आदी से निर्वत्र होने के बाद एक नारियल लें जहां दोस्तों उस एक नारियल पर आप सिंदूर से सुवास्थिक बनाएं इसके बाद आप उस नारियल को अपनी समस्त मनों कामनाई मांगते हुए भगवान बजरंग बली जी के चल्णों में अरपित कर दें जहां दोस्तों ऐसा करने मात्र से ही भगवान बजरंग बली आपसे बहुत ज्यादा प्रसन होंगे आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशानिया चल रही हैं या किसी कारण से आपके कोई क काम नहीं बन रहे हैं वे सभी परेशानिया खत्म होंगी और आपके समस्त काम बहुती आसानी से बनते चले जाएंगे और आपको ऐसा करने से अवस्ते ही लाब प्राप्त होगा दोस्तों भगवान बजरंग बली का असिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद